जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज हम लोग देखेंगे जो भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, जो भी हमारे चैनल पे नए हैं उसको प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और Telegram channel को ज्वाइन करें। वहाँ पे बहुत ही अच्छा अच्छा करंट अफेयर्स आपको मिलेंगे और एमसीक्यू मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, जो कि एब्सोल्युटली फ्री हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। और जो भी देख रहे हैं वो पूरा वीडियो देखें, आपको आ, इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको समझ में आएगा जब आप एग्ज़ाम दे रहे होंगे। ठीक है, चलिए पहला यहाँ हम लोग मोटिवेशनल कोट से शुरू करेंगे। जितना बड़ा संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी, इसलिए आप लोग को संघर्ष से बिल्कुल भी घबराना नहीं है। संघर्ष करते रहिए। आप समझिए कि अगर बड़ा संघर्ष है तो बड़ी सफलता मिलेगी। ठीक है, जितने भी आप महापुरुष हैं, जितने भी ग्रेट पर्सन हैं, आप देखिएगा उनके लाइफ में कितना संघर्ष रहा है तब वो उस हाइट पे पहुंचे हैं। जैसे नेल्सन मंडेला, महात्मा गांधी, आप ऑटोबायोग्राफी पढ़िए इनकी, तब आपको पता चलेगा कि कितने बड़े, आ, इनका जीवन में संघर्ष रहा है और इन, इतना सफलता इन्होंने पाई है। पहला क्वेश्चन हम लोग लेते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Who has been cancelled hydrological agreement with the Indian Navy. अभी रिसेंटली जो है कौन सा कंट्री जो है वह हाइड्रोलॉजिकल एग्रीमेंट को इंडियन नेवी के साथ जो हुआ था उसको कैंसिल कर दिया है, तो वो उसका आंसर है मालदीव्स। मालदीव्स में अभी नई गवर्नमेंट बनी है जिसके जो प्रेसिडेंट जो है, नया प्रेसिडेंट जो वहाँ के बने हैं मोहम्मद, मोहम्मद मुइजू, मोहम्मद म्यूजू, म्यूजू जो हैं वो वहाँ के प्रेसिडेंट बने हैं, जो चाइनीज़ समर्थक हैं, चाइनीज़ के समर्थक में हैं, चाइना के गोद में बैठे हुए हैं। तो ये इन्होंने हाइड्रोलॉजिकल एग्रीमेंट को इंडिया के साथ जो था वो कैंसिल कर दिया था। तो इसमें हाइड्रोलॉजिकल एग्रीमेंट एक्चुअली है क्या, कि इसमें क्या है कि हमारी नौसेना को मालदीव्स के क्षेत्र में सर्वे करने का अधिकार इसको मिला था। जैसे नया मिनरल्स हो गया वहाँ पे, ठीक है, मिनरल्स हो गया, गैस हो गया, ये सब का सर्वे करने का एग्रीमेंट किया गया था। ठीक है, ये एग्रीमेंट हुआ कब था एक्चुअली, ये हुआ था 2019 में। 2019 में वहाँ के प्रेसिडेंट थे कौन थे, सोहली, आ, वहाँ के प्रेसिडेंट थे इब्राहिम सोहली, इब्राहिम सोहली, इब्राहिम सोहली जो थे वहाँ के प्रेसिडेंट थे। तो उनके टाइम में ये हुआ था। ये इंडिया को काफ़ी सपोर्ट करते थे। ठीक है, और अभी देखिए और भी इससे में हम कुछ फैक्ट लेंगे। जैसे श्रीलंका है, श्रीलंका को अभी हम लोगों ने, श्रीलंका को हम लोगों ने अभी क्या दिया है, Dornier, Dornier 228, Dornier 228 aircraft अभी हम लोगों ने गिफ्ट दिया था। ठीक है, अभी मालदीव के साथ दो मिलिट्री एक्सरसाइज होता है, उसका नाम क्या क्या है, एक का नाम है इक्विवेरियन, इक्विवेरियन एंड एकता, एकता एक्सरसाइज। ठीक है, ये दोनों एक्सरसाइज जो है इंडिया और मालदीव के बीच में होता है। ठीक है, चलिए, मालदीव्स इंडियन आइलैंड ओशियन में एक आइलैंड कंट्री है। और ये देखिए यही हैं जिनकी मैं बात कर रहा था, नया जो प्रेसिडेंट बने हैं मोहम्मद मुइज़्ज़ू, और अभी जो है वह चाइना के साथ अभी चल रहे हैं। इनको पता नहीं है कि क्या होने वाला है, चाइना अभी क्या करेगा। पता चला इनकी, इन्होंने तर्क दिया कि हमारी संप्रभुता सॉवरेनिटी को इससे नुकसान है, इसलिए जो है हम ये कैंसिल कर रहे हैं ये, ठीक है। चलिए बढ़िया है, बढ़िया बात है भाई। अभी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेकर आया हूँ जो आपके एग्जाम्स में निश्चित ही पूछने वाले हैं और बहुत ही प्राउडफुल मोमेंट भी है हमारे लिए। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट जो है डायमंड बोर्स ऑफिस का उद्घाटन कहाँ पे हुआ? ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा डायमंड का ऑफिस होगा, ठीक है, डायमंड ट्रेडिंग का ऑफिस होगा। ये अभी इसकी उद्घाटन हुआ है सूरत में। इसकी उद्घाटन कहाँ हुआ है? सूरत में हुआ है। और इसको डिजाइन करने वाली जो है वह कंपनी का नाम क्या है? मोर मोर्फोजेनेसिस। मोर्फोजेनेसिस जो है वह आ, इसकी डिजाइन की है। और ये समझिए बहुत ही बड़ा है, पंद्रह मंजिला समझिए ये इमारत है और यहाँ पे नाइन टावर्स हैं और लगभग जो है वह सिक्सटी फाइव थाउजेंड लोग जो है यहाँ पे वर्क कर सकेंगे। सोचिए सिक्सटी फाइव थाउजेंड कितना बड़ा है, कितना बड़ा वो ऑफिस होगा, अभी मैं दिखाऊंगा। इससे पहले जो था वह जो वर्ल्ड का बिगेस्ट ऑफिस था वह था पेंटागन, पेंटागन यूएसए। अब हो गया है सूरत, ठीक है, सूरत। और ये देखिए ये है पेंटागन के जो ऑफिस थी और ये हमारा जो है वह सूरत का जो अभी नया ऑफिस बना है जो डायमंड ट्रेडिंग का है। ये देखिए इसी तरह का नौ टावर है, एक दो तीन चार, इसी तरह से नौ टावर बने हुए हैं। सोचिए कितना बड़ा है ये। तो ये एकदम ये एक प्राउडफुल मोमेंट है और एक बहुत ही अच्छी बात है कि हम लोग का ग्रोथ हो रहा है, इंडिया जो है डेवलप कंट्री बनने की ओर बढ़ रहा है, जो हमारा टारगेट है, हमारे गवर्नमेंट का टारगेट है, हम लोग सभी का टारगेट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, where has India's fastest solar electric boat जिसका नाम है बाराकुडा, बाराकुडा कहाँ पे लॉन्च किया गया? ये लॉन्च किया गया बेसिकली केरला में लॉन्च किया गया है। ये लॉन्च किया गया है केरला में, ठीक है। बाराकुडा बेसिकली किसका नाम पे रखा गया ये? ये वहाँ का फिश है, फिश जो है मछली वहाँ पे जो पाई जाती है उसी का नाम है बाराकुडा। वहीं पे जो है वह इंडिया का फास्टेस्ट सोलर बोट जो है लॉन्च किया गया है। देखिए यही है बाराकुडा, ठीक है। तो आ, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपको याद रखना होगा। अभी जो है who has been treasurer of Shri Ram Janmabhoomi Teerth Trust, जो कि जो है वह राम टेम्पल प्रिपरेशन हो रहा है, वहाँ पे उनको ट्रेजरर बनाया गया है। तो उनका नाम है गोविंद देवागिरी। गोविंद देवागिरी। राम मंदिर कहाँ पे बन रहा है? अयोध्या में बन रहा है, अयोध्या यूपी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की बात आई है तो इसके राजधानी जो कहाँ पे है? इसकी राजधानी है लखनऊ में। लखनऊ जो है वह कौन से रिवर के किनारे बसे हुई है? गोमती रिवर के किनारे बसे हुई है, ठीक है। गोमती रिवर के किनारे, गोमती रिवर निकलती कहाँ से है?
फुलर लेक, फुलर लेक जो है ये पे पीलीभीत जो एक जगह है, पीलीभीत जो एक जगह है वहाँ से ये निकलती है, इसको गोमत ताल भी कहते हैं। अभी जब यूपी की बात आई है तो यूपी से रिलेटेड और भी हम लोग फैक्ट देखते हैं जो कि यूपी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी वहाँ पे इंडिया का फर्स्ट वाटर यूनिवर्सिटी बन रहा है, कहाँ पे बन रहा है? हमीरपुर में बन रहा है, हमीरपुर में बन रहा है। हमीरपुर बुंदेलखंड रीजन में एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे बन रहा है। यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बन रहा है, कहाँ पे बन रहा है? जेवर, जेवर, ठीक है, जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट नोएडा के पास बन रहा है। नोएडा में एक बहुत बिगेस्ट फिल्म सिटी भी बना रहे हैं योगी जी। तो ये है यहाँ के चीफ मिनिस्टर ऐसे योगी जी हैं, योगी आदित्यनाथ, और गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल जी हैं, यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है। तो इतने सारे फैक्ट, एक ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी भी बना है वहाँ पे यूपी में, वो कहाँ पे बना है? कुशीनगर में। कहाँ पे बना है? कुशीनगर, कुशीनगर में ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी बना है इंडिया का पहला, ठीक है। तो इतने सारे फैक्ट जो हैं आपको जानने होंगे। अब नेशनल पार्क, एक ही नेशनल पार्क है यहाँ पे, क्या नाम है उसका? Dudhwa national park. Dudhwa national park है, कौन सा जगह पे पड़ता है ये? लखीमपुर खीरी में। लखीमपुर खीरी एक जगह है, डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे बन पे पड़ता है। लखीमपुर खीरी जो है वो ला जो बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट है, एरिया वाइज जो है वो सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है यूपी का वो है लखीमपुर खीरी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, यही है जिनकी मैं बात कर रहा था अभी, ठीक है। रिसेंटली जो है Anand marriage act, Anand marriage act has been implemented in Jammu and Kashmir. तो इसको एक स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे दिया गया। आनंद मैरिज एक्ट जो है जम्मू कश्मीर में अभी इंप्लीमेंट किया गया है, इसको स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे दिया गया। ये किससे रिलेटेड है? तो यह है भैया Sikh marriage and wedding ritual, Sikh लोगों का जो मैरिज होता है और वेडिंग रिचुअल होता है उससे रिलेटेड है। बहुत टाइम से ये डिमांड चल रहा था कि उनको वहाँ पर रिकॉग्निशन दिया जाए, तो इसलिए जो है जम्मू कश्मीर सरकार ने इसको रिकॉग्निशन दे दिया है, ठीक है। अब आप बात आइए जम्मू एंड कश्मीर की, तो आर्टिकल 370, आर्टिकल 370 हटने के बाद आ, कब हटा था? 2019 में, 5 अगस्त 2019 में। अभी तो सुप्रीम कोर्ट का भी इस पर मुहर लग चुका है, रिसेंट जो वर्डिक्ट आया है, ठीक है। तो दो यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, एक जो है वह जम्मू कश्मीर, दूसरा जो है वह लद्दाख, ठीक है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। अब जम्मू कश्मीर की बात आई है तो यहाँ के फर्स्ट एलजी कौन थे? लेफ्टिनेंट जनरल, जनरल जो थे कौन थे ये? उनका नाम था जीसी मुर्मू, जीसी मुर्मू, जो अभी रिसेंटली कैग हैं, कैग हैं। ये कौन से नंबर के कैग हैं? फोर्टीन्थ नंबर के ये कैग हैं, ठीक है। अभी रिसेंट, अभी करंट जो है वहाँ के एलजी कौन है? मनोज सिन्हा जी हैं, मनोज सिन्हा जी हैं। ये यूपी के रहने वाले हैं, उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, और ये इससे पहले वो गाजीपुर एक जगह है यूपी में, वहाँ से ये सांसद भी रह चुके हैं, ठीक है।
जम्मू कश्मीर में दो बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, वो आपको याद रखना होगा। National park Dachigam, Dachigam national park, Dachigam national park जो है यहाँ पे है, और एक हेमिस, हेमिस नेशनल पार्क जो है यहाँ पे है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, धरती का स्वर्ग भी कहा जाता है जे एंड के, तो आप लोग कभी मौका मिले तो ज़रूर वहाँ पे विजिट करें, आपको एक अलग टाइप का एहसास होगा। चलिए, which state government recently approach the Supreme Court against capping of its borrowing limit by the centre. अभी जो है वह स-, आ, सेंटर गवर्नमेंट ने एक बोरोइंग लिमिट, उधार लेने का एक लिमिट फिक्स कर दिया है, तो उसके अगेंस्ट, उस डिसीजन के अगेंस्ट जो है, आ, स्टेट गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। तो वो कौन सा स्टेट है? वो स्टेट है केरला। केरला जो है वह स्टेट है जो ये काम किया है। उन्होंने ये बोला है कि अगर आप फंड को लिमिट कर दीजिएगा तो ये हमारे इकोनॉमी को अफेक्ट करेगा, डेवलपमेंट को अफेक्ट करेगा। इसके अगेंस्ट इसने याचिका दायर की है, ठीक है। अब बात आई है केरला की, तो केरला के बारे में हम लोग जानते हैं, यहाँ के गवर्नर हैं आरिफ खान। आरिफ खान जो हैं यहाँ के गवर्नर हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क देख लीजिए, Eravikulam national park, Eravikulam national park, ठीक है, पेरियार, पेरियार नेशनल पार्क, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, आपको ध्यान रखने हैं। और इसका बॉर्डर देखिए अरेबियन सी से टच करता है और तिरुवनंतपुरम जो है इसका कैपिटल है, ठीक है। चलिए, वेस्टर्न घाट भी इससे आता है, यहीं पे जो है वो वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट मिलती है नीलगिरी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है S P E C scheme, S P E C S scheme जो है वह कौन से मिनिस्टर के द्वारा एडमिनिस्ट्रेट, एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है? तो ये है ministry of electronics and information technology, ministry of information, uh, electronics technology. Basically schemes है क्या, इसका फुल फॉर्म है क्या है इसका full form? Manufacturing of scheme for promotion of manufacturing of electronics component and semiconductor, इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। तो ये जो है, आ, हमारे यहाँ मैन्युफैक्चर का प्रमोशन किया जाए इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट का और सेमीकंडक्टर का, तो इसके लिए ये स्कीम फिर से लॉन्च करने की, रिवाइज फॉर्मेट में लॉन्च करने का प्लान किया जा रहा है, ठीक है। तो ये किसके अंदर आता है? Ministry of electronics and information technology के अंदर आता है। ये इसके मिनिस्टर कौन है अभी? अश्विन वैष्णव जी हैं। अश्विन वैष्णव जी इसके मिनिस्टर हैं, ये रेलवे मिनिस्टर भी संभालते हैं। इनको दो दो इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री दे दिया गया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट की रोल प्ले कर रहे हैं इंडिया के डेवलपमेंट में, ठीक है। ये एक्स ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं उड़ीसा कैडर के।
चलिए, टर्म जो है अभी वाकायामो सोरियू, अभी ये न्यूज़ में था, ये किससे रिलेटेड है? ये ये बेसिकली जो है फॉसिल्स है, फॉसिल फ्यूल है जिसको कहते हैं, तो उससे ये रिलेटेड है। ये जो प्रीडेटर जो है मोसौर फॉसिल, इसका डिस्कवरी हुआ है जापान के वाकायामो प्रीफेक्चर में, तो इसीलिए इसका नाम जो है ये वाकायामो सोरियू कर दिया गया है। इसका मतलब होता है ब्लू ड्रैगन, ब्लू ड्रैगन इसका जो है बेसिकली मतलब होता है। अगर बात आई है जापान की, तो जापान के बारे में हम लोग कुछ जानते हैं। जापान जो है देखिए इधर पैसिफिक ओशियन पड़ता है, इधर सी ऑफ जापान पड़ता है, ठीक है। इसकी राजधानी जो है वह टोक्यो है, ठीक है, क्लियर है, टोक्यो है इसकी राजधानी। यहाँ के जो है वह करेंसी का नाम क्या है? करेंसी येन है करेंसी का नाम। यहाँ के पीएम का नाम क्या है? पीएम का नाम क्या है? फूमियो किशिदा, फूमियो किशिदा जो है वहाँ यहाँ के पीएम है। क्वाड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्वाड, क्वाड देखिए, क्वाड जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, बनाया गया है। इसके मेंबर्स भी जापान, इसमें चार कंट्री हैं बेसिकली, एक है ऑस्ट्रेलिया है, यूएसए है, ठीक है, एक है हमारा भारत, इंडिया, और फिर है जापान, चार कंट्री हैं, ठीक है। बेसिकली जो है वह चाइना को काउंटर करने के लिए पैसिफिक ओशियन में ये ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया है, ठीक है। तो इतने सारे फैक्ट इस क्वेश्चन से मिलते हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Which day is celebrated as Vijay Diwas? Which day day is celebrated as Vijay Diwas? तो हम लोग 16 दिसंबर को जो है वह विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। 1971 में जो है जो लड़ाई हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में और इंडिया की इसमें जीत हुई थी, उसी के उपलक्ष्य में हम लोग विजय दिवस सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। अब बात आई है दिसंबर। दिसंबर में जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं थोड़ा उसको हम लोग रिवाइज करते हैं। 2 दिसंबर को कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया जाता है, कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया जाता है। 3 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? P person with disability, person with disability day जो है वह मनाया जाता है। Person, person with disability, disability जो दिव्यांग लोगों से रिलेटेड जो है वह उसके लिए एक डे निर्धारित किया गया, इसलिए मनाया जाता है। लॉवर्स डे भी, एडवोकेट डे जो है वो भी 3 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद का उस दिन जन्म हुआ था, राजेंद्र प्रसाद का उस दिन जन्म हुआ था, उसके उपलक्ष्य में ये खुद ही लॉवर थे, तो इसलिए एडवोकेट डे, एडवोकेट डे भी मनाया जाता है 3 दिसंबर को। 5 दिसंबर को जो है, अब इनकी जन्म कहाँ हुआ था राजेंद्र प्रसाद का? ये हमारे पहले राष्ट्रपति थे और इनका जन्म हुआ था जीरादेई, एक गांव है सिवान डिस्ट्रिक्ट बिहार में, ठीक है। तो यहाँ पे इनका जन्म हुआ था, ये वाज ए ग्रेट पर्सन, ठीक है। और नाइन्थ दिसंबर को क्या मनाया जाता है? नाइन्थ दिसंबर को मनाया जाता है एंटी करप्शन डे। टेंथ दिसंबर को क्या मनाया जाता है? Human rights day, human rights day मनाया जाता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट इतने सारे डे हैं जो दिसंबर में मनाए जाते हैं, वो मैंने आपको रिवाइज करा दिया। वो फर्स्ट दिसंबर आपको पता ही है वर्ल्ड एड्स डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। विजय दिवस 16 दिसंबर याद रखना है आपको।
Dash has developed the country's first sodium ion battery technology. कौन सी कंपनी जो है अभी आ, इंडिया में sodium ion sodium ion based battery जो है उसको बनाई है, डेवलप की है। तो ये के P I T, K P I T जो है वह पुणे बेस्ड, पुणे बेस्ड ये कंपनी है, इन्होंने ये बनाई है। ये एक बहुत ही अच्छा डेवलपमेंट है, लैंडमार्क डेवलपमेंट कहा जाएगा आ, और मेक इन इंडिया कह सकते हैं, मेक इन इंडिया को प्रमोट करने का। इससे जो है वह इम्पोर्ट घटेगा, जो हम लोग जो इंपोर्ट करते हैं चाइना और बाहर से सोडियम आयन बैटरी, तो कहीं ना कहीं इंपोर्ट डिपेंडेंसी हमारे बाहर विदेशों के प्रति डिपेंडेंसी कमी आ, कम होगा, ठीक है। ये है K P I T, K P I T. चलिए, where has new sub variant of COVID nineteen J N one अभी कंफर्म हुआ है first time in our country. अभी कंट्री में जो है वह कोविड नाइन्टीन का सब वेरिएंट जिसका नाम क्या है जे एन वन अभी पाया गया है। तो वो कहाँ पे पाया गया? वो पाया गया है केरला में पाया गया है, ठीक है। वो पाया गया कहाँ पे? केरला में। भैया कोविड नाइन्टीन से पीछा नहीं छूट रहा है भाई। ये सबसे पहले कहाँ पे मिला था? लग्जमबर्ग। लग्जमबर्ग एक कंट्री है यूरोप में, वहाँ पे ये मिला था। तो ये आपको याद रखने बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अभी जो है आ, अब बात आई है तो थोड़ा bird flu, bird flu, bird flu का नाम क्या है? एच फाइव एन वन, ठीक है। स्वाइन फ्लू, स्वाइन फ्लू क्या है? स्वाइन फ्लू क्या है? एच वन एन वन, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। तो ये सब एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसको कवर कर रहा हूँ। अभी देखिए जो भी एग्जाम्स हुए हैं, अभी कल बिहार में एग्जाम हुआ है, अभी एमपी में एग्जाम हुआ है, जो भी मैं पढ़ाया हूँ उसे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा एक एक क्वेश्चन, तो यही इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बस आप हमारे साथ बने रहें, आपको सारे चीज़ में कवर करा रहा हूँ, जो भी important exam point of view से वो मैं आपको कवर करा रहा हूँ, इसके बाहर से जाने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम लोग कल फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद। और लाइक्स और सब्सक्राइब जरूर करिए, और ठीक है, और अपने दोस्तों से भी इसको शेयर करिए।